गाड़ी हो या इंसान जो समय पर गेर चेंज कर दे वही जीतता है राजा बनने के लिए गुलामों की तरह मेनत करना चाहिए फिर क्या पता गुछे की एक चाबी आपकी किस्मत का ताला खोल दे जब लोग आपको गलत बोलकर तोड़ना चाहें तो कुछ से एक बात बोलना कि मैं गलत नहीं बस भीड से तोड़ा सा अलग हूँ वो काम ही कैसा जिसमें आपको भूख, प्यास और नीद आए अगर आप सच्चे दिल से तयार नहीं हो कोई भी काम करने के लिए किसी भी छेतर में महनत करने के लिए तभी आपको ये सब हो सकता है अगर आप सच्चे मन से तयार हो महनत करने के लिए तो आपको न भूख की आदाएगी न प्यास लगेगी आपको ये रहेगा कि मेरा ये काम कब कन्फर्म हो जाए कब तक क्लियर हो जाए जब आपके साथ ऐसा होने लगे तो समझ जाना की सफलता आपके बेहद नस्दीक है जिन्दगी में कोई आपका साथ ना दे तो अकेले ही मेनत करो खुद ही मेनत करो क्योंकि खुद इसे बड़ा हमसफर जिन्दगी में कोई नहीं होता है अच्छे समय में और बुरे समय में एक ही बात कौमन याद रखनी है कि जो भी हो गुजर जाएगा चाहे वो अच्छा समय चल रहा हो या फिर बुरा समय चल रहा हो अच्छा समय भी बहुत दिन तक नहीं रुपता है और बुरा समय आये तो भी यही सोचना है कि ये वक्त भी गुजर जाएगा है ना पांच मिनट और सोने की आदत हमें घंटों पीछे ले जाती है किसी सक्सेस्फुल इंसान से पूछो नीदों को हराम करके ही इंसान सक्सेस को पाता है पिता वो सक्स है जो बुखार होने पर भी अपने लिए बुखार की दवाईयां नहीं लेते लेकिन अपने बच्चों के लिए टौफी, बिस्किट और खिलोने जैसी बहुत सारी चीजें लेके ही आते है ब्रम्हान के सारे नच्छत्र भले ही सत्य के खिलाफ हो जाएं लेकिन उसे जीतने से कोई नहीं बचा सकता जो संगर्स करता है गीता में साफ लिखा है, अगर आपका मन भक्ती में लग जाए तो ये समझना आपने भगवान को नहीं बलकि भगवान ने आपको चुना है भक्ती करने के लिए हिम्मत बढ़ती है जब हम एक जुट होते हैं, प्यार बढ़ता है जब हम प्यार कसाजा करते हैं नफरत बढ़ती है जब हम लोगों में नफरत पैदा करते हैं और रिष्टों में प्यार तब बढ़ता है जब हम रिष्टों की कदर करते हैं, उसकी परवा करते हैं, उसका क्यार करते हैं तो चीजें किस तरह से बदलती हैं हर एक काम का एक नतीजा होता है बशरते माइने ये रखता है कि आपने किस काम को किस सोच से करना शुरू किया है प्रेम इस दुनिया की सबसे सरल चीज है लेकिन मिलता है बड़े ही कठिनाई से जवाब तो हर बात का दिया जा सकता है लेकिन जो रिष्टों की एहमियत ही नहीं समझता वो रिष्टों को क्या ही समझेगा